जैश्री कृष्णा मित्रों, आज की कथा में हम सभी जानेंगे कि किस श्राप के कारण स्त्री समय से पहले ही विधवा हो जाती है। एक बार भगवान श्री राम वनवास के समय अपनी कुटिया में बैठे विश्राम कर रहे थे। तभी माता सीता भगवान श्री राम से पूछती हैं कि हे स्वामी औरत किस पाप के कारण समय से पहले विधवा हो जाती है। पनरतु उसमें से एक औरत विधवा हो चुकी थी और बहुत दुखी जीवन व्यतीत कर रही थी और बाकी उसी उम्र की औरत अपने पतियों के साथ सुख से अपना जीवन व्यतीत कर रही थी। यह द्रिश्य देखकर मेरे मन में कुछ प्रश्न उठ रहे हैं। हे स्वामी, आप ही मेरे इन प्रश्नों का उत्तर दे सकते हैं। कृपया आप मुझे मेरे प्रश्नों का उत्तर दे कर संतुष्ठ करे। इस प्रकार माता सीता की बात को सुन कर भगवान राम कहते हैं। हे सीते, तुम्हारे मन में जो भी प्रश्न उठ रहे हैं, निश्चिंत होकर पूछो, मैं तुम्हें तुम्हारे प्रश्नों के उत्तर अवश्य दूँगा। फिर देवी सीता कहती है, हे प्रभु, मेरा पहला प्रश्न है, कौन सी स्त्री समय से पहले विधवा हो जाती है, और सारी उम्र दुखी जीवन व्यतीत करती है, और मेरा दूसरा प्रश्न है, कौन सी स्त्री को जीवन में कभी सुख शांती नहीं मिलती, और मेरा तीसरा प् पतनी अपने पती के मांगने पर भी पती को नहीं देती। इस तरह माता सीता के तीनों प्रश्णों को सुनकर भगवान राम कहते, देवी, तुम जिन स्त्रियों की बात कर रही हो, उन में से एक स्त्री समय से पहले ही विधवा होकर अपना दुखी जीवन व्यतीत कर रही और वहीं पर अन्यस्त्रियां सुहागन हैं और अपने पती के साथ खुश होकर सुखी जीवन व्यतीत कर रही है। तुम जानना चाहती हो, आखिर ऐसा क्यों है? तुदेवी सुनो, मैं तुम्हें इन सभी प्रश्णों का उत्तर एक कथा के माध्यम से देना चाहता बहुत ही ध्यान से सुनना, क्योंकि आधी अधूरी कथा सुनने वालों को आधा अधूरा ही ज्यान प्राप्त होता है, जो जीवन में कभी काम नहीं आता। और यदि तुमने ध्यान से सुना, तो तुम्हारे तीनों प्रश्णों के उत्तर कथा को सुनने के बाद तुम्ह माता सीता की यह बात सुनकर भगवान राम कहते हैं, वह नगर में सबसे किया करता है और अपने साथियों से अपनी पत्नी के गुणगान किया करता है। फिर भगवान राम माता सीता से कहते हैं कि हे देवी, उस नौकर की पत्नी की चर्चा समस्त नगर में होने लगी। धीरे धीरे फैलते हुए यह बात राजा के दर्बार में पहुँच गई। और यह बात सुनकर राजा ने अपने नौकर को बुलाया। और उस नौकर से राजा कहने लगे कि तुम हर किसी से कहते हो कि तुम्हारी पत्नी एक चरित्रवान और पतिवरतास्त्री है। महराज मुझे अपनी धर्म पत्नी पर पूरा विश्वास है कि वह एक पतिवरतास्त्री है और मेरे अलावा वह पराय मर्दों को नहीं देखती। तो इसे क्या सजा मिलेगी। फिर नौकर ने कहा तो इनको भी कुछ सजा मिलनी चाहिए। नौकर की यह बात सुनकर राजा ने कहा कि मंत्री को भी फासी की सजा दी जाएगी। मंत्री ने यह बात सुनकर कर ली और नौकर से पूछा कि मैं तुम्हारी पत्नी से क्या वस्तु लाऊं। जिससे तु मान ले कि मैंने तेरी पत्नी का पतिधर्म खंडित कर दिया। क्योंकि यह दोनों चीजें एक पतिधर्ता स्त्री के लिए सुहाग की निशानी है। यदि तुम यह दोनों चीजें मेरी पत्नी से लाकर मुझे दिखा दोगे तो मैं मान जाऊंगा कि मेरी पत्नी का पतिधर्ता धर्म महामंत्री जी आपने नश्ट कर दिया है। तब मंत्री ने नौकर की यह शर्थ स्विकार कर ली और वह मंत्री दरबार से निकल कर नगर में जाता है और एक जादू टोना करने वाली स्थ्री से जा कर मिलता है जो काम कोई नहीं कर पाता था वह काम वह जादू टोना करने वाली स्थ्री कर कर देती थी फिर मंत्री ने उस स्त्री को सारी बात बताई और कहा तु कैसे भी करके उस नौकर की पत्नी से मेरा संबंध बनवा दे इसके बदले तुझे जितना धन चाहिए, मैं उतना धन देने को तैयार हूँ इस तरह मंत्री की बात सुनकर वह स्त्री कहने लगी मंत्री जी आपको कहने में आसान लगता होगा, किन्तु ऐसा कुछ भी नहीं है तुम जिस औरत के बारे में बात कर रहे हो, वह औरत एक पती वृता नारी है उसे ना ही किसी धन का लोब है और ना ही किसी वस्तू का लालच है तुम्हें क्या लगता है, वह तुमको मठका और कतार दे देगी फिर वह स्त्री कहती है, महमंत्री वह तेरी ओर थूकेगी और नगरवासी तेरी खाल उतार लेंगे ये बात सुनकर मंत्री डर गया और कहने लगा, यदि तू मेरा उससे संबंध नहीं करवा सकती है तो एक काम कर दे, उसके घर जाकर उसका मठका और कतार चुराकर मुझे दे दे और उसकी पत्नी के जांग के पास यदि कोई निशानी हो, तो वह निशानी मुझे देखकर बता दे फिर मैं तुझे मुह मांगा, इनाम दूँगा, तुझे जितना धन चाहिए उतना धन मैं दूँगा, बस तू मेरा यह काम कर दे मंत्री की यह बात सुनकर उस जादू टोना करने वाली स्त्री के मन में धन का लालच आ गया और उसने कहा, ठीक है, मैं तुम्हारा काम अवश्य करूँगी, लेकिन मुझे मुह मांगा धन देना पड़ेगा मंत्री ने कहा, ठीक है, और फिर वहस्त्री नौकर के घर में वेश भूशा बदल कर जाती है और नौकर की पत्नी से जाकर कहती है, बेटी, मैं तेरे पती की बुआ हूँ, मैं कई सालों के बाद आई हूँ फिर उस नौकर की पत्नी ने कहा, आप इतने सालों बाद आई हैं, इसलिए मैंने आपको पहले कभी देखा नहीं इसलिए मैं आपको पहचान नहीं पाई और इस प्रकार वह स्त्री उस नौकर के घर में बुआ बन कर रहने लगी नौकर की पत्नी ने उस स्त्री को बुआ समझ कर बहुत आदर सम्मान दिया मगर उसे यह नहीं पता था कि इस जादू टोना करने वाली स्त्री को मंत्री ने उसके साथ चल करने के लिए और उसका पतिवरता धर्म नश्ट करने के लिए भेजा है अब वह स्त्री नौकर के घर में मजे से रहने लगी और नौकर की पत्नी के उपर जूठा प्यार लुटाने लगी एक दिन नौकर की पत्नी सनान करने के लिए सनान ग्रह में गई, फिर उसके थोड़ी देर बाद ही वहस्त्री भी नौकर की पत्नी के पास जाकर उसकी कमर रगडने लगी। उस पतिवरता औरत ने बहुत मना किया। फिर भी वहस्त्री नहीं मानी और कहने लगी तुम मुझे अपनी बेटी से भी ज्यादा प्यारी लगती हो तो मना मत करो काफी दिनों के बाद में मेरी और तुम्हारी मुलाकात पहली बार हुई है और ऐसा कहकर वह स्त्री उसे बातों के माया जाल में उलजाने लगी और फिर मौका देखते ही उसने उस परिवरता औरत के गुपतांग के पास में जांग पर एक तिल था जो उस जादू टोना करने वाली स्त्री ने देख लिया और उसका काम बन गया और जब स्नान करने के बाद में नौकर की पत्नी घर के अन्य काम करने लगी इसी बीच उस स्त्री को मटका और कतार चुराने का मौका मिल गया और उसने मटका और कतार चुरा लिया और वहां से यह दोनों चीजें चुरा कर भाग गई और सीधा जाकर मंत्री के पास पहुँची और उस मंत्री को मटका और कतार दे दिया और उस नौकर की पत्नी के जांग पर तिल की निशानी है ये भी बता दिया और मंत्री मटका और कतार लेकर सीधा राजा के दर्बार में जा पहुँचा और राजा से कहा महराज मैं नौकर की पत्नी के साथ दो दिन रहकर आया हूँ और ये मटका और कतार उसी ने मुझे दिया है इस तरह मंत्री की यह बात सुनकर राजा ने तुरंथ दर्बार लगाया और नौकर को बुलाया फिर मंत्री ने दर्बार में मटका और कतार नौकर को दिखाते हुए कहा, महाराज मैंने नौकर की शर्थ पूरी की और भरे दर्बार में ये भी कहा कि नौकर के पत्नी की जांग पर तिल है। यह भी बात सुनकर नौकर मान गया कि वास्तव में आज मेरी पत्नी ने अपना पती वृता धर्म पूरी तरह से नश्ट कर लिया है। अब नौकर का अपनी पत्नी से विश्वास उठ गया। फिर राजा ने शर्त के मुताबिक नौकर को फांसी की सजा सुनाई और 21 दिन बाद फांसी देने का आदेश दिया। और कहा कि नौकर को 21 दिन के बाद फांसी प पास लाया गया तो उस नौकर से उसकी अंतिम इच्छा पूछी गई। फिर नौकर ने कहा कि महराज मेरी अंतिम इच्छा यह है कि मैं आखिरी बार अपनी पत्नी से मिलना चाहता हूँ और इस तरह राजा ने नौकर को आज्या दी कि तुम अपनी पत्नी से मिल सकते हो। फिर नौकर कुछ दिन की इजाज़त लेकर अपने घर गया और अपनी पत्नी से कहने लगा कि तुमने मेरे साथ बहुत बड़ा विश्वास घात किया, छल किया है। मैंने तुम पर विश्वास करके राजा के सामने मंत्री से ऐसी शर्त लगाई थी, और राजा के दरबार में मैंने कहा था कि मेरी पत्नी एक चरित्रवान और पतिवरता स्त्री है, और उसके पतिवरता धर्म को कोई नश्ट नहीं कर सकता, यदि कोई नश्ट कर देगा तो पतनी ने उसे उस स्त्री की बाथ बताई जो उसके पती की बुवा बन कर उसके घर पर आई थी। मगर नौकर को अपनी पतनी की बातों पर बिल्कुल भी विश्वास नहीं हुआ और नौकर राजा के दर्बार में पहुंच गया। फिर राजा किसी कारणवश उस नौकर की फांसी की सजा कुछ दिन के लिए टाल दिया और उसे कैद में डलवा दिया। नौकर की पत्नी अपने पती को निर्दोश साबित करने के लिए राज दर्बार में गणिका अर्थात नाचने गाने वाली औरत की वेश भूशा धारण करके पहुँच जाती है और राजा से उसके सम्मुक अपना नृत्य दिखाने की आग्या मांगने लगी। राजा ने स्त्री की सुंदर्ता देखकर नाचने की आग्या दे दी। फिर महल के नौकरों ने उसके नृत्य के लिए व्यवस्था की। फिर उस नौकर की पतिव्रता। पत्नी ने जब नाचना शुरू किया तो उसका नाच देखकर राजा बहुत मोहित हुए और फिर र अंगूठी चुराई है और उसे फांसी की सजा दे दीजिए यह बात सुनकर राजा ने कहा ठीक है बताओ मेरे दर्बार में तुम्हारा चोर कौन है मैं उसको फांसी की सजा जरूर दूँगा और फिर उस नौकर की पतिवरता स्त्री ने कहा महाराज और कोई नहीं आपके मं मंत्री ने ही मेरी अंगूठी चुराई है आप इनको फांसी की सजा दे जैसे ही मंत्री ने सुना कि यह स्त्री मुझे चोर बता रही है तो तुरंत मंत्री कहने लगा महाराज मैं शपत खाकर कहता हूँ कि मैंने इसकी अंगूठी नहीं चुराई है और मैंने इसे आज तक कभी देखा ही नहीं है तो मैं इसकी अंगूठी कैसे चोरी कर सकता हूँ मैंने आज तक इसकी शकल ही नहीं देखी है आज पहली बार मैं इसकी शकल देख रहा हूँ जैसे ही मंत्री ने कहा कि मैंने इस स्त्री की आज तक शकल ही नहीं देखी है तो वह पतिवर्ता औरत अपने वास्तविक वेशभूशा में आ गई और कहने लगी, महराज इस मंत्री ने मुझे पहले कभी देखा ही नहीं, तो आप इससे यह पूछो कि यह मठका और कतार कहां से लाया है, और मैं उसी नौकर की पत्नी हूँ जो आपके यहां पर नौकरी करता है और आप मेरे निर्दोश पती को फांसी पर चढ़ाने वाले हैं, इसी लिए मुझे यहां इस गणिका की वेशभूशा में आपके दरबार में आना पड़ा, मैं आपको इस मंत्री की पूरी सच्चाई सुनाती हूँ, यह जो आपका मंत्री है, इसने मेरे पास में जादू टोना करने वाली स्त्री को मेरे पती की बुआ बना कर भेजा था, और उसने धोखे से मेरी जांग के तिल का पता लगाया, और उसी स्त्री ने यह मटका और कतार चुरा कर इसको दे दिया, और आपके मंत्री ने इसके बदले उसको बहुत सारा धन दिया है, और मेर महाराज, और मैं आज भी पतिवर्ता हूँ। मैं एक चरित्रवान स्त्री हूँ और मैं कभी भी अपने मुह से अपने पति का नाम तक नहीं लेती हूँ। क्योंकि यदि कोई स्त्री अपने पति का नाम मुह से लेती है तो पति की उम्र कम हो जाती है। और समय से पहले ही उस स्त्री के पति की मृत्यू हो जाती है और स्त्री समय से पहले ही विधवा होकर एक दुखी जीवन जीती है। बस यही कारण है कि तुम जिन स्त्रियों की बातें कर रही थी। उनमें से एक विधवा इसी कारण से हुई है और उनमें से एक नौकर की पत्नी थी। जो पति व्रता स्त्री थी। यह स्त्री कभी भी अपने पति का नाम मुह से नहीं लेती थी। जिसके कारण वह आज भी सुहागन है और सुखी जीवन व्यतीत कर रही है। और वह स्त्री जो समय से पहले विधवा होकर दुखी जीवन जी रही है। वह हमेशा अपने पती को नाम लेकर बुलाती रहती थी, जिसके कारण उनके पती की उम्र कम होती चली गई, और फिर उसके पती की मृत्यू समय से पहले ही हो गई. आज वह औरत दुखी जीवन जी रही है, इसलिए किसी भी स्त्री को अपने पती का नाम अपने मुह से नहीं लेना चाहिए. और तुम्हारा दूसरा प्रश्न था, कौन सी स्त्री को जीवन में कभी सुख नहीं मिलता है, और वह पती के होते हुए भी सदा दुखी जीवन जीती है, तो समझ लो, जो स्त्रियां अपने पती की बिना अनुमती लिए कहीं भी चल देती हैं, वे कभी सुखी जीवन नही जीपाती है, ऐसी स्त्रियां जीवन भर दुखी ही रहती है, और उन्हें पती का प्रेम कभी नहीं मिलता, फिर भगवान राम माता सीता से हैं, तुम्हारा तीसरा प्रश्न था, कि ऐसी कौन सी चीज है, जो एक पत्नी अपने पती को मांगने से भी नहीं देती है, तो समझ स्त्रियां कभी चरित्रवान नहीं होती और ऐसी स्त्रियां जीवन भर दुखी रहती हैं, उसके जीवन में कभी सुख नहीं आता और समय से पहले ही ऐसी स्त्रियां विधवा हो जाती हैं। और इस प्रकार माता सीता कथा सुनने के बाद अपने तीनों प्रशनों का उत्तर पाकर संतुष्ठ हो जाती हैं। आप सब को अच्छी लगी हो तो कमेंट्स में जैश्री राम जरूर लिख देना और वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना।